कूडे के धेर में फेकी गई रोटियां रोज यही बयान करती हैं कि पेट भरते ही इंसान अपनी आउकाद भूल जाता है कटू सत्य है कि ठंडी रोटी अकसर उनके नसीब में आती है जो अपनों के लिए पूरी जिन्दगी कमाई करके देरी से घर लोटते हैं देश विदेश में बैटे सबी दर्शकों को मेरा प्यार भरा नमश्कार उच्सुकता तो बहुत है कि आने वाला वर्ष हमारे जीवन में क्या लेके आने वाला है इतनी मेहनत करके हम कहां पहुँच रहे हैं और क्या ग्रहे हमारी मेहनत को शुरेश्ट फल देने वाले हैं या हमें और जादा मेहनत करने पर विवर्ष करने वाले है जैसे कि आप जानते हैं इस चैनल पर सिर्फ सच कहा जाता है क्योंकि मैं और मेरे पताजी ये मीठी मीठी बातें करके आपको और आपके भविश्य को गुम्रा नहीं कर सकते ये ना उदेश्य है और ना ही फित्रत है इस एपिसोड में हम बात कर रहे हैं मकर राशी की कि आपके लिए वित्य स्थिती पर कैसा ये वाला साल याने कि दो हजार चौबिस रहने वाला है स्वास्ते की बात करें लव लाइफ की बात करें कैरियर की बात करें इन सब पर आगे हम एक एपिसोड अलग से बनाएंगे और चर्चा करेंगे कि कैसा ये वर्ष रहेगा क्या हमें इस वर्ष आराम प्रदान होगा या मेहनत और जादा बढ़ेगी इसके लिए बस यही कहूँगा कि इस चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन जो है वो दबा दीजेगा ताकि जो भी एपिसोड आता है आपको अविश यही देखने को मिले आपको ढूंड ना पड़े खोज ना पड़े आज एक चर्चा की और अगली चर्चा में आप उपस्तिती ना हो ऐसा ना हो इसके लिए इस एपिसोड को जरूर आप लाइक कीजे चैनल जो है उसको सब्सक्राइब करके बेल आइकन दबा दीजेगा ठीक है अब बात करते हैं 2024 कैसा होगा मेरे खास मकर राशी के लिए वर्ष के शुरुवात काफी फेवरिबल रहेगी काफी आशावादी हो करके आप ये समय गुजारेंगे आप्टिमिस्टिक रहेंगे बुद्ध और शुक्र आपके एकादश भाव में व्रद्धी करेंगे और वहाँ उपस्तित हो करके आपकी आमदनी को दिन दुगनी रात चौगनी बढ़ाते रहेंगे वित्य स्थिती बहुत मजबूत होगी और दूसरे भाव में उपस्तित शनी महाराज अपनी ही राशी यानि की कुम्ब में होने से सेविंग करने की आदद पर भी जोर बनाये रखेंगे होगा क्या पैसा भी तिजोरी तक जरूर पहुँचेगा हाला कि मंगल और सूरिय की जो वर्ष की शुरुवात में स्थिती है बादश भाव में होंगे जिससे की खर्च भी होंगे लेकिन फरवरी दोहजार चॉबिस के बाद से उनमें कमी आने लगेगी वित्य तोर पे ये वर्ष आपको बहुत कुछ देने वाला है या ये कहें कि कोशिश तो यही रहेगी कि आपको बहुत कुछ दे दिया जाए देवताओं की ग्रहों की स्थिती ये है बाकी स्वयम की बुद्धी पर निर्भर करता है कि जो पैसे आ रहे हैं उसको बचा के रखना या खर्च कर देना है या एंजॉय करना है अब एक टाइम लाइन बता रहूं नोट कर लीजे एक मई दो हजार चौबिस इसको ब्रहस्पती माराज चतुर्थ भाव से निकल करके पंचम भाव में प्रवेश करेंगे और वहां से नवम भाव एकादश भाव और आपके प्रतम भाव यानि कि आपकी राशी को देखेंगे इससे भी आर्थिक स्थिती और वित्य संतुलन आपको यहां साधने में सफलता मिल जाएगी तो यह हुआ दो हजार चॉबिस का वित्य राशी फल या फैनाशिल राशी फल अब के राशी के लिए आशा करता हूँ यह एपिसोड पसंद आया होगा और पसंद आया है तो सिर्फ देखना नहीं है एंड तक पूरा देखे हैं तो लाइक करना है चैनल को सबस्क्राइब करना है इसका ज़रूर ध्यान दीजेगा मैं आशा करता हूँ कि आपका यह वर्ष जो है चाहे स्ट्रगल से भरा हो या बहुत ही पॉस्टिव हो पर आप हमेशा खुश ही रहे चैलिंजेज हैं उसको एकसिप्ट करें और उस चुनायती को मानते हुए आगे बढ़ करके उस पे सफलता अवश्य ही पाएं क्योंकि मैं ये दिल से कह रहा हूँ कि किसी के लिए भी बुरा नहीं चाहता जो ग्रहों की स्थिती है जो ग्रह बताते हैं वो कहना सिर्फ और सिर्फ इतना ही मेरा काम है आपको गाइड करना एस्ट्रॉलोजिकली वो मेरा काम है वो मेरा करतव्य है वो मेरा धर्म है उसको मैं पूरी तरीके से निभा रहा हूँ और आशा यही करता हूँ कि कैसी भी कोई भी स्थिति आपके सामने क्यों ना आए पर आप अपना स्टैंड यहां पे ना खोए आप पूरे साल बहुती स्ट्रॉंगली कोई भी स्ट्रॉंगल है तो उसको पार करें सक्सेस अवश्य पाएं और अगर अच्छा साल है तो अच्छे साल में सिर्फ कमाई जो हो रही है उस पे ध्यान मत दीजे दूसरों का भला करने पर भी ध्यान दीजेगा कि अगर आपको इश्वर ने ये आश्रवात दिया है कि ये वर्ष आपके लिए अच्छा है तो गरिमों की सेवा, बड़े बुजर्गों की सेवा कहीना के अनाताले में जाकर कि सेवा अवश्य ही कीजेगा क्योंकि जब अच्छा हो रहा है तो हर किसी के साथ में अच्छा करना ये स्वयम का करतव ये बन जाता है मेरा ये मानना है, अगर आपका भी यही मानना है तो ये करके इस वर्ष को अतीशुब बना सकते हैं हमेशा की दरे प्रात्ना यही करता हूँ कि आपका और हमारा परिवार सदेव ही सुखी रहे, संपन रहे और सुरक्षित रहे घर में बड़े बुजर्गों का साथ और आश्रवाद अगर हमारे साथ में हमेशा ही बना रहे तो प्रगती हमेशा हमारे पास में होगी हम हमेशा जो भी कदम लेंगे वो प्रगती की और लेंगे सकसिस की और लेंगे और अपने जिंदगी में बहतर करते चले जाएंगे नव वर्ष से एक अप संकल्प ले लीजे हर सुबह उठकर के नहा करके भगवान के चरंस पर्ष करूँ उससे पहले अपने माता पिता के अपने दादा दादी के चरंस पर्ष करके ही अपने दिन की शुरुआत करूँ इतना सा अगर कर लेते हैं तो मैं आपको गारंटी के साथ में कह सकता हूँ कि ये वर्ष आपके लिए बहुत बहुत जादा फेवरिबल बन सकता है क्योंकि जो इश्वर नहीं कर सकता उसने अपना एक अंश माता के रूप में आपको दिया है और माता का आशिरवाद पिता का आशिरवाद हो तो मान करके चलिए कि जीवन में कैसी भी खटनाई क्यों नहीं हो वो आपका बाल भी बाका नहीं कर पाएगी हमेशा की तरह जै श्री राम एवं जैहन